उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे आयरलैंड और न्यूजीलैंड के बीच में जो थर्ड ओडीआई मैच खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो वीडियो देखो आप लोगों को कंप्लीट वॉच करना है, ठीक है। अब मैंने देखो कल के मैच में, यानी कि जो इंडिया वर्सेज इंग्लैंड के बीच में जो सेकंड ओडीआई मैच खेला गया था, उसके अंदर मैंने आपको एक चीज़ क्लियर बोली थी कि भाई देखो इंग्लैंड की टीम फर्स्ट ओडीआई मैच में बिल्कुल फ्लॉप गई थी, लेकिन हर मैच में वो चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। दूसरी चीज़ ये भी बोली थी कि भाई इंडिया की टीम के अगर दो तीन विकेट जल्दी गिर गई ना तो इंडिया की टीम इतनी बुरी हालत में फंसेगी कि शायद मैच विन करना भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाए। और नोटिस कर लिया होगा आपने, सिर्फ एक सौ छियालीस ही रन कर पाई थी इंडिया की टीम जब उनके दो तीन विकेट बहुत जल्दी गिरे थे। तो जो जो चीज़ें आपको वीडियो में बताई जाएगी ना, वो चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, वीडियो कंप्लीट वॉच करना पड़ेगा और वो चीज़ें आपको टीम कॉम्बिनेशन बनाते टाइम अप्लाई करनी पड़ेंगी, ठीक है। तभी आप लोग जाके एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना पाओगे। और इतना भी क्लियर किया था कि भाई देखो स्टैट्स आपके लिए वहाँ पर कोई भी काम नहीं करने वाले, अगर कोई चीज़ काम करेगी तो वो रहेगा आपका लॉजिक प्लस आपका लक काम करेगा। तो लॉजिक के साथ में टीम बनाओगे तो डेफिनेटली आप लोग बढ़िया टीम बना पाओगे। यहाँ पे भी आपको बता दूँ, इस मैच के अंदर भी देखो कोई भी स्टैट्स आपके लिए काम नहीं करने वाला, अगर कोई चीज़ काम करेगी तो वो रहेगा भाई सबसे पहले तो आपका लॉजिक, आप लोग क्या लॉजिक लगा के यहाँ पे टीम क्रिएट कर रहे हो। दूसरी चीज़ आपका देखो कहीं ना कहीं लक भी मैटर करता है, ठीक है, लेकिन आपके हाथ में भैया सिर्फ अपना लॉजिक लगाना, लक आपका अपने आप काम करेगा, जो भी रहेगा आपके फेवर में चीज़ें जाएंगी या फिर आपके अगेंस्ट जाएंगी, वो तो आप लोग लक के ऊपर ही छोड़ दो। आपके हाथ में सिर्फ अपना लॉजिक है, तो आप लोग सबसे पहले अपने लॉजिक के ऊपर फोकस करो, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो वॉच करना, किस प्रकार टीम बना सकते हो, क्या चेंजेस कर सकते हो, सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करेंगे। कंप्लीट वीडियो वॉच करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। इसके बाद में जो भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो वॉच कर पाओगे। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और देखो इसी वीडियो के comment सेक्शन के अंदर जाओगे तो सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड comment मिल जाएगा, वहाँ पे हमारे Telegram Channel का आपको लिंक मिलेगा। क्योंकि देखो टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि मान लीजिए दोनों टीम्स के लाइनअप्स के अंदर कोई भी चेंजेस होंगे या फिर टॉस के बाद की जो भी फाइनल टीम रहेगी, मैं आपको सारी अपडेट देखो Telegram Channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो भाई ज़रूर से आप लोग ज्वाइन कर लेना। लगभग देखो इक्कीस हज़ार दो सौ से ज़्यादा मेंबर्स ज्वाइन कर चुके हैं, ठीक है। आप लोग भी कर लेना, कोई भी मैच उसके जो फाइनल टीम या फिर कोई भी आपको टॉस होने के बाद में चेंजेस करने पड़ेंगे ना, तो आपको सारी अपडेट टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो आप लोग ज्वाइन करके रखना। अब देखो मैं यहाँ पे टीम कॉम्बिनेशन की बात करता हूँ। सबसे पहले एक चीज़ मैंने आपको क्लियरली बोल रखी है भाई, न्यूजीलैंड की टीम इस पूरी सीरीज़ के अंदर फेवरेट होने वाली है, ठीक है। लेकिन देखो आयरलैंड की टीम फर्स्ट मैच बहुत बढ़िया खेली थी, तीन सौ का स्कोर किया था, वहाँ पे भी न्यूजीलैंड की टीम विन करके गई थी। लेकिन न्यूजीलैंड की टीम ने भी भैया काफ़ी यहाँ पे गलतियाँ कर रखी है। अब देखो लास्ट मैच इनको कोई बड़ा स्कोर नहीं चेज करना था, सिर्फ आयरलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ पंद्रह, दो सौ सोलह के आसपास का स्कोर किया था, वहाँ पे भी न्यूजीलैंड की टीम अपने पाँच से छः विकेट गंवा चुकी थी। तो वो चीज़ें न्यूजीलैंड को भी थोड़ी संभालनी पड़ेगी क्योंकि कहीं ना कहीं यार काफ़ी एक्सपीरियंस टीम है, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर्स हैं न्यूजीलैंड की टीम में। अगर तीन चार विकेट तक गिरे ना तो भाई चलो एक परसेंट मान भी लिया जाए कि चलो इतने स्कोर तक तीन चार विकेट जाना बनता भी है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा विकेट आपने गंवाना तो कहीं ना कहीं इनके परफॉर्मेंस में भी कोई ना कोई कमी यहाँ पे ज़रूर रहे, ठीक है। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करूँ, अगेन मैं यहाँ पे जाऊँगा टॉम लेथम के साथ में। अब देखो पहले बैटिंग अगर न्यूजीलैंड की टीम करने आ रही है, मैं क्या क्या चीज़ें बोलूँगा ध्यान रखना। पहले अगर बैटिंग करने आएगी न्यूजीलैंड की टीम तो देखो इनके कम से कम तीन से चार प्लेयर तो आपको भाई ज़रूर पिक करने हैं टॉप ऑर्डर के, ठीक है। क्योंकि मान के चलो ना कि एक बड़ा स्कोर शायद न्यूजीलैंड की टीम खड़ा करे, और बड़ा स्कोर अगर खड़ा करेगी तो भाई देखो टॉप के तीन चार प्लेयर तो आपको चाहिए, ठीक है। अब आयरलैंड की टीम पहले बैटिंग करने आएगी तो आप न्यूजीलैंड के एक्स्ट्रा बॉलर्स के साथ में जा सकते हो। फिर आप लोग ये सोच के टीम बनाना कि शायद न्यूजीलैंड आयरलैंड की टीम उतना बड़ा स्कोर ना कर पाए, तो आपको फिर भाई देखो न्यूजीलैंड के बॉलर्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, तो वो चीज़ें आपको समझनी है। अभी के लिए मैं मानता हूँ कि न्यूजीलैंड की टीम चलो फर्स्ट बैटिंग करने आएगी, तो यहाँ से मैंने टॉम लैथम को पिक कर लिया। अब बैटिंग सेक्शन में जाऊँगा, देखो कॉमन पिक है हैरी टेक्टर, ठीक है, आप लोग लेके चल सकते हो। पहले ही मैच में मैंने क्लियर कर दिया था कि ये बंदा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। अब दूसरी चीज़ है कि मार्टिन गप्टिल की नहीं छोड़ सकते यार ऐसे प्लेयर को, क्योंकि ये बंदा किसी भी मैच में कैसी भी पारी खेल के जा सकता है, तो ऐसे प्लेयर को ड्रॉप करके तो रिस्क नहीं ले सकते। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन करो या ना करो आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि ऐसे प्लेयर को ड्रॉप करने का तो मेरे हिसाब से कोई मतलब नहीं बनता। अब देखो गैलन फिलिप्स भाई बॉलिंग भी करवाइए, बैटिंग में भी अच्छे खासे रन्स कर रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे फिन एलन को एक बार फिर अपनी टीम में ट्राई करूँगा। फर्स्ट मैच में भी किया था बंदा फ्लॉप गया था, लेकिन सेकंड मैच मैंने फिर से ट्राई किया, पचास प्लस की पारी खेली। तो काफ़ी सारे बंदे यही गलतियाँ करते हैं कि एक दो प्लेयर में अगर कोई बंदा फ्लॉप जा रहा है, ठीक है, तो उसको नेक्स्ट मैच फिर अपनी टीम में पिक नहीं करते। तो भाई देखो किसी के भी मैचेस ख़राब जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब विराट कोहली का ही एग्जाम्पल ले लो यार, आईपीएल से लेकर अब तक बिल्कुल फ्लॉप चल रहा है, फिर भी इंडियन टीम में जगह बनी हुई है। तो प्लेयर को अहमियत दो सबसे पहले, ठीक है, तो ध्यान रखना ये चीज़ें। तो यहाँ से मैंने फिन एलन को रख लिया अपनी टीम में। अब देखो पोल स्टर्लिंग, एंडी बलबरिन, दो इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई इस टीम के, ध्यान रखना। अब दोनों ही बंदे दोनों मैच के अंदर फ्लॉप गए हैं, तो किसी भी मैच में वापसी हो सकती है, शायद ये वो मैच हो जहाँ पे इन दोनों के बल्ले से रन निकल जाए। और पोल स्टर्लिंग का तो आपको मैं बता दूँ, ये तो भाई ताबड़तोड़ बैटिंग करने वाले प्लेयर है, ठीक है। इनके विकेट जाने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि जो प्लेयर ज़्यादा हिटिंग के ऊपर फोकस करता है ना भाई, उनके विकेट जाने के चांसेस मैक्सिमम बनते हैं। लेकिन एंडी बलबरिन ये आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है, क्योंकि ये टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है। ये अगर स्टार्टिंग में एक अच्छा स्टार्ट मिलता है तो डेफिनेटली अपनी पारी को जो है बड़ी पारी में कन्वर्ट कर सकता है। तो यहाँ से आप लोग एंडी बेलबेरिन को एज ए डिफरेंशियल ले सकते हो। लेकिन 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 यहाँ पे देखो विलियम, मैं इस प्लेयर को कब ट्राई करूँगा, जब यहाँ पे देखो न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करने आएगी, ठीक है। अब पहले बैटिंग करने आएगी तो मैंने पिक कर लिया निकल साहब के लिए डिफरेंशियल पिक, केवल सोलह परसेंट सिलेक्शन है विलियम का, ध्यान रखना। लेकिन फिर भी मैं इसको अपनी टीम में ले सकता हूँ, लेकिन न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करने आएगी, तब सेकंड बैटिंग करेगी तो शायद मैं इसको ड्रॉप भी कर दूँ, ठीक है। अब देखो ऑलराउंडर सेक्शन में जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है एम ब्रेसवेल। मेरी जो पहले मैच की वीडियो कवर करी थी ना, उठा के देखना, मैंने स्पेशली इसके बारे में एक बात बोली थी कि भाई अगर न्यूजीलैंड की टीम का बैटिंग ऑर्डर कोलैप्स करेगा ना तो नीचे आके ब्रेसवेल बहुत बढ़िया पारियां खेलेगा। दूसरी चीज़ ये बॉलिंग करेगा। दोनों मैच में इनिंग इसकी उठा के देख लो आप लोग, बल्ले के साथ में देख लो या फिर बॉलिंग के साथ में, तो लास्ट मैच में भी दो विकेट लिए, फर्स्ट मैच में शायद एक विकेट लिया था।
लेकिन बैटिंग देखो कि दोनों मैच में काफ़ी बढ़िया करी है। अब देखो नॉर्मली भाई हर बंदा इसके साथ में जाएगा तो आप लोग ड्रॉप करके रिस्क नहीं ले सकते, तो जाना पड़ेगा भाई इसके साथ में अगर आप लोग स्मूथली खेल रहे हो, ठीक है। तो मैं इसके साथ में ज़रूर जाऊँगा। बॉलिंग भी आपको कम से कम सात से आठ ओवर तो मिनिमम आपको मिल जाएंगे इनकी साइड से, ठीक है। कैम्फर को टीम में रखूँगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, इस वजह से इसको टीम में पिक करना पड़ेगा। मैकबेरिन को टीम में पिक करने का रीज़न मेरे भाई यही है कि ये भी आपको बैटिंग बॉलिंग करके देगा, ठीक है। तो ऐसे प्लेयर को देखो ड्रॉप करने का मेरे हिसाब से कोई मतलब नहीं बनता। बाकी आप लोग देखो अपने हिसाब से भी चीज़ें समझ सकते हो। मिचेल सेंटनर बढ़िया ऑप्शन है, दस ओवर कंप्लीट मिल जाएंगे इनकी साइड से। जोश डॉकरेल लास्ट मैच में बहुत बढ़िया पारी थी, ठीक है, लेकिन हर मैच में शायद वो पारियां ना देखने को मिले। सिमी सिंह इस टीम के देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक्सपीरियंस भी इनके पास में, बैटिंग भी बढ़िया कर सकते हैं, बॉलिंग में भी अच्छा कर सकते हैं, लेकिन वो लेवल का परफॉर्मेंस अब तक निकला नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो यहाँ से देखो मैट हेनरी, फर्स्ट मैच मैंने वाइस कैप्टन किया था यार, कोई खास परफॉर्म नहीं किया। सेकंड मैच मेरा मन था बट मैंने किया नहीं और बंदे ने परफॉर्म कर दिया, तो कहीं ना कहीं आपका लक काफ़ी ज़्यादा मैटर करके जाता है। मार्क अदेर को देखो इसलिए टीम में पिक करूँगा क्योंकि मैं फिलहाल जो टीम कॉम्बिनेशन बना के चल रहा हूँ वो मैं न्यूजीलैंड के फेवर में बना रहा हूँ, यानी कि मैं ये सोच के बना रहा हूँ कि न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करने आएगी तो देखो बड़ा स्कोर बनेगा, बड़ा स्कोर बन सकता है, तो मुझे आयरलैंड का कोई ना कोई बॉलर भी चाहिए ना भाई जो दस ओवर कंप्लीट करके दे, तो यहाँ से मैं मार्क अदेर को टीम में पिक करना चाहूँगा, ठीक है। डफी लास्ट मैच में उतना बढ़िया फॉर्म नहीं दिखा पाया लेकिन इंपॉर्टेंट हो सकता है। ब्लेयर टिकनेल सारा मैच खराब कर दिया था भाई इस बंदे ने मेरा, ठीक है, क्योंकि मैंने देखो यहाँ पे ब्रेसवेल की जगह पे मैंने पिक किया था ब्लेयर टिकनर को, क्योंकि मुझे लगा था कि यार देखो हर बंदा ब्रेसवेल के साथ में जाएगा तो चलो एक परसेंट रिस्क लेके देखते हैं, ब्लेयर टिकनर के साथ में जाते हैं, अगर कहीं ना कहीं ब्रेसवेल से ठीक ठाक परफॉर्म कर गया ना तो डेफिनेटली मैं वन साइडेड विन कर सकता था। लेकिन फिर भी मैं ऑलमोस्ट प्रॉफिटेबल यानी कि प्रॉफिट में रहा था तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी आज के मैच में मैं यार इसको ड्रॉप ही करना चाहूँगा क्योंकि मैं ब्रेसवेल को ऑलरेडी पिक कर चुका हूँ। जोशुआ लिटल की ऑप्शन है, बाकी देखते हैं इस मैच में लॉकी फर्गूसन या ईश सोढ़ी एक बार फिर से शायद आपको खेलते हुए दिखेंगे या नहीं। एडम मिलने के कोई चांसेस मुझे अभी के लिए भाई देखो नहीं दिख रहे। तो अभी के लिए कितने प्लेयर की टीम है, दस प्लेयर की टीम है। फाइनल प्लेयर आप लोग अपने साइड से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक न्यूजीलैंड का बॉलर ले सकते हो अभी आप लोग इजीली, या फिर आपको देखो विलियम या फिर फिन एलन जैसा प्लेयर अगर नहीं भी रखना हो ना तो आप लोग इनके बॉलिंग सेक्शन के प्लेयर्स के ऊपर भी जा सकते हो। अब चॉइस आपकी रहेगी, आप लोग किस प्रकार से चेंजेस करोगे अपनी टीम में। न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करने आएगी तो according to me Tom Latham आपके लिए बहुत बढ़िया पिक बन सकती है, क्योंकि ये देखो टेस्ट मैच के काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, तो ये बढ़िया कर सकते हैं भाई, ध्यान रखना, ठीक है। मार्टिन गप्टिल दो मैच में लगभग फ्लॉप ही है, पहले मैच में तो चलो ठीक ठाक पारी थी, पचास प्लस की थी आई थिंक, लेकिन सेकंड मैच में फ्लॉप थे, फिर भी आप लोग ट्राई कर सकते हो क्योंकि बढ़िया प्लेयर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी ना आयरलैंड की साइड से देखो कैम्फर की बात करूँ, मैकमेरिन की, हैरी टेक्टर की बात करें या फिर बारकर मार्क अदेर की, ठीक है। चार कॉमन प्लेयर जिनका अब तक परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहा, लेकिन डिफरेंशियल पिक्स में एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, पोल स्टर्लिंग और यहाँ पे एंडी बेलबेरिन दोनों प्लेयर अब तक लगभग फ्लॉप चले हैं, तो आप लोग इस मैच में ट्राई कर सकते हो एज ए डिफरेंशियल।
भाई आपका लक बढ़िया होगा, दोनों प्लेयर या फिर दोनों में से कोई एक तो एटलीस्ट परफॉर्म कर जाएगा तो आप लोग वन साइडेड भी विन करके जा सकते हो। अब कहीं ना कहीं तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा क्योंकि बिल्कुल सेफली भी आप लोग नहीं खेल सकते। कॉमन टीम के साथ में जाओगे कोई फ़ायदा नहीं होगा भाई, क्लैश होगा। या तो आप लोग जितने भी पैसे लगाने वाले हो पचास हो जितना भी अपने हिसाब से आपको ठीक लगे, या तो ये सोच के लगाओ कि इसके बदले मुझे बहुत कुछ मिल सकता है, या फिर भाई ये सोच के लगाओ कि यार ये तो गए, ठीक है। अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी सोच क्या होती है, आप लोग किस प्रकार से यहाँ पे अपना टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट कर पाओगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा और जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको वीडियो के अंदर प्रोवाइड करवाने की कोशिश करी आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर से बता दूं भाई, स्टैट्स यहाँ पे कोई ज़्यादा काम आपके लिए नहीं करेंगे, तो फालतू में बीस-बीस मिनट की वीडियो देखोगे उससे भी आपको कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। बाकी जो आप लोगों को ठीक लगता है, जो आपकी सोच है यार, आप उस हिसाब से अपना टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करो। किसी के ऊपर देखो कोई प्रेशर नहीं है, ठीक है। मैं अपनी साइड से अपना जो बेस्ट हो सकता है भाई वो आपको देने की कोशिश करता हूँ और हमेशा कोशिश करता रहूँगा और हमेशा आपको बेस्ट ही चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो आप लोग जिस प्रकार से ठीक लगे भाई उस प्रकार से टीम कॉम्बिनेशन बना लेना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा, पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, जो भी वीडियो अपलोड होगी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो वॉच कर पाओगे। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और इस मैच में आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।